Property Gurukul channel में आपका बहुत बहुत स्वागत, जो एक real estate training program का काम करता है। मैं हूं Rajwant Singh Mohali, real estate mentor, real estate coach, real estate books का author, property developer and motivational speaker. आज का जो टॉपिक है, जुबान का पक्का होना। बिजनेस में सबसे ज़रूरी बात है अपनी जुबान पर पहरा देना। जो बात कह दी वो कह दी। असली बिजनेसमैन की पहचान ही यही है कि उस आदमी ने जो अपनी जुबान से कह दिया वो कह दिया, उससे वो पीछे नहीं हटेगा। Real estate में खास करके जिन लोगों की रेपुटेशन है, जो जुबान के पक्के माने जाते हैं, उन आदमियों का काम, उन व्यापारियों का काम दूसरे लोगों से कम से कम दस गुना ज़्यादा है और उनके पास लोगों की लाइन लगी रहती है। टोकन से वो लोग अपनी डील करते हैं। जिस तरीके से बैंक में जाते हैं हम पेमेंट लेने के लिए, वहाँ तो हमें टोकन इशू होता है, और इसी तरीके से हमें टोकन के हिसाब से ही उनके पास जो जिनकी रेपुटेशन है उनके पास कस्टमर जाते देखे देखे गए हैं। सबसे पहले जुबान का पक्का होना, become the man of commitment. Commitment किसके साथ है? Commitment with self. पहले तो अपने आप के साथ, अपने आप के साथ ही कमिटमेंट, अपने साथ ही जुबान जो कर ली वो हम कितनी पूरी करते हैं। हमने कितनी बार सोचा है कि हम सुबह छः बजे उठ जाएंगे जल्दी, फिर हमने मोबाइल पे कितना देर हमने टाइम ख़राब करना है, कितने टाइम हमने वीडियो देखनी है, कितना टाइम हमने कुछ और सर्च करना है, वो उसको भी कमिटमेंट को हम तोड़ देते हैं। हमने कई बार सोचा कि हमने इस महीने में ये काम करना है, वो भी कमिटमेंट तोड़ देते हैं। हमने कई बार एग्ज़ाम में जाते देखा है कि हमने ये एग्ज़ाम क्वालिफाई करना है, लिख के कसम खा के करते हैं, फिर वो भी टूट जाता है। आप स्टूडेंट हो या व्यापारी हो या कोई और काम करते हो, जुबान की सबसे बड़ी कीमत है कमिटमेंट विद सेल्फ। यदि हम अपने आप के साथ ही जुबान नहीं पुगा सकते तो सामने वाले के साथ कैसे पुगाएंगे? सामने वाले के साथ तो हम पुगा ही नहीं सकते, बिल्कुल नहीं पुगा सकते। मैंने दसवीं की क्लास में महात्मा गांधी का एक चैप्टर पढ़ा था English में था, जो फास्टिंग एज पीनेंस, मतलब वो कहते थे कि जब मैं अपनी कोई बात के ऊपर पूरा नहीं उतरता तो मैं फास्टिंग करता हूँ, मैं व्रत रखता हूँ।
अपने आप को याद दिलाने के लिए कि मैं ये कमिटमेंट की थी और मैंने ये कमिटमेंट पूरी नहीं की अपने आप से ही। दूसरे आदमी के साथ तो कमिटमेंट हम तब पूरी करेंगे ना जब हम अपने आप से अंदर से कमिटमेंट करते होंगे। हम अपने आप से कमिटमेंट नहीं करते, पूरी नहीं करते, और जब हम द सीक्रेट बुक पढ़ के सोचते हैं कि हम ये बड़े-बड़े हम, अ, सपने पूरे करने हैं, बड़ी-बड़ी कमिटमेंटें पूरी करनी है, तो अपने आप के अंदर से एक आवाज़ आती है, यार तेरे बस का नहीं है, क्योंकि तू खुद की कमिटमेंट ही नहीं पूरी करता। जब तुम खुद से ही की हुई कमिटमेंट नहीं पूरी करते तो दूसरे बंदे के साथ, जहां पर आपको दूसरे बंदे के साथ, अ, काम पे करना है, मतलब उनके ऊपर डिपेंड करना है, तो वो कमिटमेंट कैसे पूरी हो सकती है? नहीं हो सकती, कभी नहीं होगी। तो ये simple become the Man Of Commitment का मतलब है आपने जुबान के पक्के होना है। salman khan की फिल्म का डायलॉग याद रख लो कि जब मैं किसी से कमिटमेंट कर देता हूं तो फिर मैं अपने आप की भी नहीं सुनता। मतलब ये है कि आपकी कमिटमेंट इतनी ज़बरदस्त होनी चाहिए कि सामने वाला बंदा कहे कि यार इस बंदे ने ये बात कह दी और ये पत्थर पे लकीर है, इसको कोई इधर से उधर नहीं कर सकता। यदि आप इस बात को take at, take it as granted ले लोगे कि हम जो बात कहते हैं वो पूरी करते हैं, तो आप एक बात समझ लेना कि लोगों की भीड़ आपके पीछे आ जाएगी, आपको लोगों के पीछे जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लोग हमारे से कब टूटते हैं? जब हम एक बात कह देते हैं कि हम कल आएंगे, परसों आएंगे, ये काम करेंगे, कल आपकी पेमेंट पहुंच जाएगी, दो दिन बाद पेमेंट पहुंच जाएगी, हम पेमेंट नहीं पहुंचाते या अपनी जुबान पे नहीं करते, तो लोग हमारे पे भरोसा करना कम करते कर, करते करते ख़त्म ही कर लेते हैं। और जिस आदमी पे भरोसा ना रहा हो तो वो आदमी आगे कैसे बढ़ेगा? तो जो आदमी शराब पीता है, नशा करता है, वो अपने आप से कमिटमेंट करता है कि मैं आज के बाद नशा नहीं पीऊँगा, आज के बाद मैं शराब नहीं पीऊँगा, उसके बाद फिर वो पी लेता है। तो एक दिन क्या होता है, वो आदमी शराब के सामने अपने आप को सरेंडर कर देता है। शराब उसकी दुश्मन है और उसके सामने सरेंडर कर देता है। और जो आदमी अपने दुश्मन के सामने सरेंडर कर दे तो उस आदमी का क्या हशर होता है आप सब जानते हो। तो जो आदमी शराब पीते समय शराब के सामने सरेंडर कर दिया तो उसकी समाज में कोई इज्जत नहीं रहती। ये इस तरीके का कोई भी नशा हो, यदि आपने ठान लिया, आपने बोल दिया कि मैंने ये काम करना है, ये काम मैंने छोड़ना है, मैंने सुबह छः बजे उठना है, मैंने नौ बजे अपने काम पे जाना है, मैंने साढ़े आठ बजे किसी को फ़ोन करना है तो करना है, तो ये यदि आप ठान लोगे, यदि आप ठान लोगे तभी आपकी जीत पक्की होगी।
मैंने अपनी किताब Punjabi में जो लिखी थी, ठान लो ता जित नहीं ता घोगा चित्त। घोगा मतलब एक बहुत सुस्त प्राणी है, यदि वो उल्टा हो जाए तो उसको सीधा कभी नहीं हो सकता वो। मतलब यदि ठान ली तो आपको जीत मिलेगी, नहीं तो आप घोगे की तरह snail, S N A I L, उस तरीके से आप एक बार उल्टा हो गए तो आपको सीधा करने वाला भी कोई नहीं। सो आपने कमिटमेंट करने से पहले 100 बार सोचना है। यदि आप कमिटमेंट करने से पहले सोच लोगे कि मैं ये पूरा कर सकता हूँ नहीं, तब जाके उसको जुबान दो। मेरे एक जानकार जो नेटवर्क मार्केटिंग का काम करते थे, उनको वो अपनी दीवारों पे लिख के रखते थे। तो हमने पूछा कि यह दीवारों पे लिखा है, ये क्या है? कहते ये कमिटमेंट हम अपने साथ कमिटमेंट है मेरी। तो मैंने कहा यदि पूरी ना हुई तो? कहता जी पूरी ना हुई तो मैं अपने बेड पे नहीं सोऊंगा। हमने कहा फिर भी ना पूरी हुई? कहता मैं 3 टाइम खाना खाता हूँ, 2 टाइम खाऊंगा। फिर भी ना पूरी हुई तो मैं 1 टाइम खाऊंगा, ताकि मेरे को ये चीज़ हर समय चेते रहे, मेरे, मेरे को याद रहे कि मैंने अपने आप से कोई कमिटमेंट की हुई है। जो आदमी अपने आप के साथ सिंसियर है, लोगों के साथ सिंसियर है, उसको किसी को उसकी एग्जाम्पल देने में कोई तकलीफ नहीं होती। वो अपने आप को किसी के सामने ऐसे नहीं करेगा कि यार आप मेरे पे विश्वास करो। लोग कहेंगे कि यार ये बंदा है, मैं इसकी गारंटी देता हूँ, इसके ऊपर विश्वास कर, ये काम हो जाएगा। सो दोस्तों, ये कमिटमेंट का आज मेरे दिमाग में आया था, तो मैंने को सोचा कि आपके साथ कमिटमेंट के ऊपर दो शब्द बोले जाएं। हालांकि ये real estate का सब्जेक्ट नहीं है, मैं real estate पे बोलता हूँ, लेकिन फिर भी जहाँ भी मेरे को लगता है कि आप लोगों में मेरे जैसे, जैसे मेरे में बहुत कमी है, मैं अपनी कमिटमेंट पे कई बार पूरा नहीं उतरता तो मेरे को अफसोस होता है। तो मैंने ये सोचा कि आप में भी यदि ये कमिटमेंट वाली यदि पूरा नहीं है, आप में कमिटमेंट वाला गुण पूरा नहीं है, तो आपके साथ ये वीडियो में अपना आइडिया शेयर करूं, तो ताकि आपको अपनी कमिटमेंट के ऊपर एक विश्वास बन जाए कि मैंने ये कमिटमेंट की है और कमिटमेंट मैंने पूरी करनी है। आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर कर देना, कमेंट बॉक्स में जाके अपना सवाल रख सकते हो, नए टॉपिक पर वीडियो चाहिए वो रख सकते हो, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फिर चैनल सब्सक्राइब भी कर दो यार, किसका इंतजार कर रहे हो? घंटी वाला बटन भी दबा देना, ये मत भूलना, ताकि आपको इम्पोर्टेंट वीडियो की नोटिफिकेशन ना रह जाए आपसे। मिलता हूं जल्दी एक नए टॉपिक के साथ। आप अपना ध्यान रखें, be committed to yourself, अपने साथ कमिटमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ कमिटमेंट करें और उस कमिटमेंट के ऊपर खरे उतरें, ताकि आपका, आपके ऊपर लोगों का जो विश्वास है वो यहाँ से यहाँ हो जाए। Thank you very much, मिलता हूँ जल्दी।